ऐसे कपड़े पहनने वाले लोग जीवन भर गरीब रहते हैं कहीं ये गलती आप भी तो नहीं कर रहें इसी के साथ हम जानेंगे कि और तो के ऐसे सोने पर कैसे आप बन सकते हैं माला माल घर में होगी धन की वर्शा तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को एंड तक सरूर दिखेगा नमस्कार दोस्तो स्वागत आप सभी का एक बार फिर से जोती शास्तर के अनुसार इस रंग के कपड़े पहनने से दरिद्रता का सामना करना पड़ता है दोस्तो हर मनुश्य अपने पहनावे अपने बोलने के तरीके अपने रहन सहन अपने व्यक्ति तत्व इत कौन से वस्तर आपके भागे का निर्धारन करते हैं कपड़े सभी पहनते हैं दोस्तों लेकिन हर कपड़ा हर व्यक्ति के लिए सही नहीं होता क्योंकि कपड़ों के साथ ही व्यक्ति की किसमत भी जुड़ी होती है शुब शुब सभी प्रकार की बाते भी व्यक्ति के सबसे पहली बात फटे पुराने कपड़े भूल कर भी ना पहने बहुत से लोग अपने पुराने कपड़ों को बदलना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते वे कपड़ा फट जाए तो भी वे फंकते नहीं है और ऐसा करके वे अपना ही नुकसान करवा बैठते हैं जोती शास्तर के अनुसार यदी व्यक्ति फटे पुराने कपड़े पहनता है तो वे शारीरिक रूप से अलसवस्त हो जाता है और बहुत सारी बिमारियों से ग्रसित हो जाता है इसलिए फटे पुराने कपड़े पहनने से बचें और बिमारियों से भी खुद को बचाएं द किसी का अंतिम संसकार कर गंगा में डुबके लगा कर अपने पुराने कपड़ों को त्याक कर नए कपड़ों को पहनता है इसलिए नहाने के तुरंत बाद नए कपड़ों को नहीं पहनना चाहिए आप या तो कपड़े खरीद कर घर में आकर ट्राय करके पहन लीजिए फिर क कपड़ों को नहाने के बार पहन लीजिए। इससे कोई दिक्त नहीं है। लेकिन कोई ऐसा कपड़ा जिसको आपने पहले कभी पहना ही ना हूँ। या फिर वो बिलकुली नया हूँ, उस कपड़े को नहाने के बाद भूलद से भी न पहने। जोती शास्तर के अनुसार ऐसा करना शुब नहीं होता तीसरी बात काले रंग के कपड़े ना पहने हमेशा कोशिश करें कि शनीवार के तरिक्त किसी भी दिन काले रंग के कपड़े ना पहने जिन से आप प्यार करते हैं उनको भी काले रंग के वस्त्रों पहार सवरू भेंट ना करें चौती बात दूसरों के कपड़े न पहने जोती शास्तर के नुसार व्यक्ति को कभी भी किसी और के कपड़े पहने नहीं चाहिए दूसरे का वस्त्र भले ही कितना सुन्दर हो, साफ सुत्रा हो, अकर्शित हो लेकिन फिर भी व्यक्ति को ये प्रयास करना चाहिए कि वे हमेशा अपने ही कपड़ों को पहने इसके पीछे का कारण ये है कि दूसरे व्यक्ति का भागय गुण एवं दोश आपके भागय गुण एवं दोश उसे बिलकुल भिन है दूसरा व्यक्ति क्या सोचता है वो आपके जैसा बिलकुल भी नहीं सोचता यदि आप दूसरे व्यक्ति के कपड़े को पहनेंगे तो आपकी सोच आपके गुण एवं दोश बिगड सकते हैं हो सकता है कि सामने वाले का अगुण उनके कपड़े बार बार पहनने से आपके अंदर आ जाए लेकिन अगर आपको किसी और के वस्तर पहनने हैं तो आप दोने के बाद उन वस्तरों को पहन सकते हैं ऐसे में दोश नहीं लगता पांचवी बात जले हुए कपड़े पहनने से बचे यदि आपके कपड़े किसी कारण वस्तर चल गए हैं लेकिन फिर भी आप उस कपड़े को पहनते हैं क्योंकि आपको कपड़े पहनना बहुत अच्छा लगता है तो हम आपको बता दे कि ऐसा करने से राहू की अशुब शाया आपके जीवन पर पढ़ सकती है इसलिए जले हुए कपड़े पहनने से बचे चटी बात पुराने कपड़ों का दान करें यदि आपके उपर शनी की दशा चल रही है तो आप गरीबों में अपने पुराने कपड़े दान कर दे ऐसा करने से शनी की जो दशा आपके उपर चल रही थी वे बहुत कम हो सकती है साथवी बात स्वच कपड़े पहने स्वच वस्तर स्वच विचार उत्पन करते हैं इसलिए ज्योति शासर के अनुसार व्यक्ति को कभी भी गंदे कपड़े पहने नहीं चाहिए यदि व्यक्ति गंदे कपड़े पहनता है तो वे गरीबी का शिकार हो जाता है माता लक्ष्मी उससे रुष्ठ जाती है और उसके समक्ष कभी भी नहीं आती इसलिए कभी भी गंदे वस्तर पहनने नहीं चाहिए यदि आप गंदे कपड़े पहनेंगे तो आपको धन की प्राप्ती कभी भी नहीं होगी आठवी बात गुलाबी या लाल कपड़े पहने जिन व्यक्तियों को बार बार गुसा आता है वो व्यक्ति लाल या गुलाबी रंग का वस्तर जरूर पहने क्योंकि दोस्तो लाल या गुलाबी रंग का वस्तर उनके मन से नकरात्मक सोच को खतम कर सकता है और सकरात्म कुर्जा प्रदान करता है गुरू का रंग होता है लाल इसलिए व्यक्ति को लाल रंग या गुलाबी रंग पहनने से अच्छा मैसूस होता है नौवी बात विध्यार्ती हरे रंग के वस्तर पहने हरा रंग बुद्ध का रंग होता है बुद्ध से विद्या, बुद्धी, प्रसिद्धी हासिल होती है यदि आप विद्यारती हैं तो आप हरे वस्त्रों को अवश्य पहना कीजिए हरे वस्त्र पहनने से आपको कभी भी पढ़ाई को लेकर चिंता नहीं होगी आप अपने अध्यान पर अच्छे से मन लगा पाएंगे जोतिश की अनुसार यदि आप इन समस्त बातों को ध्यान में रखकर वस्त्र पहनते हैं तो आप अपने जीवन में आने वाले संक्टों से खुद का बचाव कर सकेंगे एवं अपने जीवन में उन्नती भी कर पाएंगे महिलाएं जब ऐसे सोती हैं दोस्तों तो यकीन मानिये आपको अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता और ये बात शास्त्रों में भी लिखी हुई है तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों नमबर एक शास्त्रों में सपष्टी रूप से बताया गया है कि देर रात सोने वाले महिला पूरे घर का विनाश करती है और इससे माता लक्षमी रूट जाती है मानिताओं के अनुसार रात दो बजे अगर कोई महिला जागती रहती है तो इसका मतलब है कि आपके घर में परिशानियां असकती है इसलिए किसी भी महिला को बेवजा देर रात तक नहीं जागना चाहिए ऐसा करने से दोश लगता है इसलिए जल्दी सोकर सुबह उठना चाहिए दोस्तों नमबर दो धरम शास्तरों के अनुसार चाहिए आपका कोई भी धरम के उना हो जहाँ पर महिला अपना ज्यादा समय सोने में बिताती है तो वहाँ पर कभी भी राहू केतू शनी की दृष्टी पढ़ सकती है सच माइने में आपको ऐसा नहीं करना चाहिए जो महिला अमेशा सारा समय सोने में ही बिताती है तो सभी देवी देवता करोधी तो जाते हैं इसलिए सीमित मातरा में ही सोना चाहिए ज्यादा सोना धन की हानी और बीमारियों को नियोता देने के बराबर होता है दोस्तों नमबर तीन जब भी आप रात में सोने के लिए बिस्तर पर जाएं तो नकरात्म कुर्जा से भरी बातों का जिक्र बिलकुल भी ना करें ऐसा करने से नकरात्म कुर्जा कर्शित होती है और आपके सपनों में आकर याप पर हावी हो सकती है सोते सो में मन में अच्छे विचारों को लेकर ही सोना चाहिए इस से हमें कामियाबी मिलती है दोस्तो नमबर चार मंगलवार और शनीवार और भ्रसपतिवार के दिन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी उठने का कोशिश करें ये समय आपका विनाश कर सकता है शास्तरों में इस पश्ट बताया गया है कि इन दिनों में देर से उटने वाले व्यक्ति पर कई सारे दोश लगते हैं जो उसे बरबाद कर सकते हैं दोस्तो जब कोई महिला पूरव और दक्षिन दिशा में सर करके सोती है तो पूरा परिवार धंधाने से भर जाता है खुशियां घर में ऐसी आती हैं जैसे मानो बरसता हुआ पानी इस दिशा में पूरुश और महिला दोनों को ही सोना चाहिए तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतनी ही जानकारी मिलेंगे अन्य वीडियो में नई जानकारी के साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में पूरी श्रादा से जरूर लिखेगा राधे राधे और साथी वीडियो को लाइक कीचे अपने दोस्तों अपने फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कीचे ताकि उनको भी इसका फाइदा हो सके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने भी तक नहीं किया है ताकि आपको वीडियो की अपडेट मिलती रहे मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद